इलेक्ट्रिक कार, वो भी टाटा की, जो इंडिया में सबसे अधिक इलेक्ट्रिक कारें बेचता है। लेकिन बात हो रही है इंडिया की पहली सेडान की, जो कि इलेक्ट्रिक में होकर आई है। कैसी है यह सेडान चलाने में, ये बात करते हैं और यह भी आपके साथ शेयर करता हूँ, क्या यह प्रैक्टिकल ऑप्शन है? इंडिया को सच में एक सस्ती इलेक्ट्रिक कार मिल चुकी है? मैं हूं आपका होस्ट अमित और आप देख रहे हैं Ask CarGuru. पहले बात करते हैं यह कार देखने में कितनी बदल गई है नॉर्मल टिगोर से। देखिए, सबसे पहले निगाह पहुंचती है इस हेडलाइट यूनिट पर, जिसमें नीचे की तरफ हिस्से पे आपको ये जो एक्वा कलर की लाइनिंग दे रखी गई है, जो अक्रॉस द फ्रंट चली जाती है, अच्छी लग रही है। यहाँ पर आपको प्रोजेक्टर लैंप मिलते हैं और इधर रिफ्लेक्टर लोअर मिल जाती है। और आप यहाँ पर आपको फॉग लैंप भी दे रखे गए हैं और फॉग लैंप के चारों तरफ भी वैसे ही एक्वा कलर की लाइनिंग दे रखी गई है। और ये जो कलर है टील कलर, ये रियली देखने में बड़ा अच्छा लगता है। यहाँ पर छोटा सा स्कूप है पानी से बचने के लिए, ये हिस्सा लगभग कवर्ड कर दिया गया है, जैसा कि आपने नेक्सॉन में भी देखा था। और यहाँ पर जो डिज़ाइन स्ट्रक्चर है टाटा का, जो पेटेंटेड डिज़ाइन हो गया है ऑलमोस्ट सभी कारों में पाया जाता है, वो यहाँ भी दे रखा गया है। इधर आपको ईवी की बैजिंग और थोड़ा सा डिज़ाइन यहाँ भी मिलता है। और ये जो स्कूप है डिज़ाइन में, ये काफ़ी अच्छे लगते हैं, कार को काफ़ी अच्छा इम्पोजिंग लुक देते हैं। मुझे यह कार पहले भी बहुत पसंद थी लुक की वजह से, और अब इस कलर में और इस थीम, इलेक्ट्रिक थीम में यह ज़्यादा बेहतर लग रही है। अब आपसे बात कर लेता हूँ साइड प्रोफाइल में क्या-क्या चेंजेस आए हैं। साइड प्रोफाइल का सबसे बड़ा चेंज तो ये है कि यहाँ पर आपको ईवी की बैजिंग मिल गई है। दूसरा, आपको यहाँ मिलते हैं स्टील व्हील। हाँ, ये एलॉय नहीं है, ये स्टील व्हील है जिन पर प्लास्टिक की कवरिंग दे रखी गई है। और ये जो एक्वा कलर का स्कूप दे रखा गया है, यह काफ़ी देखने में कूल लगता है और लोगों को एलॉय का भ्रम देता है। ये जो टायर हैं ये लो रेसिस्टेंस टायर हैं, कैसा परफॉर्म करते हैं ये बात करेंगे ड्राइविंग सेक्शन में। ओवरऑल बहुत अच्छा है, ग्राउंड क्लियरेंस ठीक है, कोई शिकायत नहीं है। प्रैक्टिकल कंडीशन में आप पानी में भी चलाएंगे तो प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि इसकी बैटरी जो है वह है I P sixty seven certified है, यानी पानी के भीतर से निकाल ले जाइए, कोई पानी जाने का झंझट ही नहीं है। Outside rear view mirror black colour में है, इसी पर आपको टर्न इंडिकेटर भी मिल जाते हैं। ग्लास एरिया काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर आपको ज़रूर इस पर एक छोटी सी क्रोम की लाइन दे रखी गई है। यहाँ भी एक क्रोम की लाइनिंग है जो यहाँ आखिरी तक पहुँच गई है। मैं कह सकता हूँ लुक वाइज यह कार पहले भी बहुत अच्छी लगती थी और अब भी काफ़ी शानदार लग रही है। और यह डुअल टोन ऑप्शन के साथ आने लगी है। रियर प्रोफाइल में कोई बड़े चेंज नहीं है। यहाँ पर आपको हाई माउंट स्टॉप लैंप मिलते हैं, ऊपर शार्क फिन एंटीना दे रखा गया है, डिफॉगर मौजूद है। इधर आपको ईवी की बैजिंग मिलती है और यह क्रोम प्लेटेड लाइनिंग दे रखी गई है। यहाँ पर आपको टाइगोर की बैजिंग मिलती है और बीच में मिलता है टाटा का लोगो और उसके ठीक नीचे मौजूद है कैमरा।
लेकिन ये जो क्लियर लैंप है इसके, यह देखने में रियली काफ़ी अच्छे लगते हैं। यहाँ पर ziptron की बैचिंग, हाँ ये ziptron सीरीज है टाटा मोटर्स की, जो वह नेक्सॉन्स के साथ शुरू कर चुका है इलेक्ट्रिक कारों के लिए। हालांकि टिगोर गवर्नमेंट को भी सप्लाई हुई थी, लेकिन वो एक अलग मोटर, अलग बैटरी पैक के साथ थी। यह कंज्यूमर फ्रेंडली कार डिजाइन की गई है, जो उससे बहुत ज़्यादा सुपीरियर क्वालिटी में बनी हुई है। पीछे आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर्स भी मिल जाते हैं। नीचे जो एक्वा लाइन दे रखी गई है, ये यहाँ भी मौजूद है। बूट स्पेस की बात की जाए तो बूट स्पेस बदल गया है। थोड़ा इसको खोलना अभी भी मेहनत का काम है। यहाँ पर अब स्पेयर व्हील आ गया है और स्पेयर व्हील की जगह पर बैटरीज ने जगह घेर ली है। इससे थोड़ा स्पेस कम हो गया, अब यह 316 लीटर हो गया है, जो मेरे हिसाब से दो ब्रीफ केस और दो छोटे बैग के लिए काफ़ी है, कोई बड़ी दिक्कत नहीं होती। वेल कवर्ड है, हालांकि लगभग तीन इंच का बूट लिप भी मौजूद है। यहीं पर आपको मिल जाता है डोमेस्टिक चार्जर, यानी घर पर चार्ज करने की सुविधा वाला चार्जर, जिसे आप घर के प्लग में लगा सकते हैं। एक चीज़ मुझे अब भी खली हुई है कि इस पर लिखा है साफ-साफ टाटा मोटर्स की ब्रांडिंग, लेकिन पीछे अभी भी लिखा हुआ है मेड इन चाइना। इस चार्जर की खासियत यह है कि आप इसी से घर पर चार्ज कर सकते हैं, यानी आप किसी दोस्त के घर गए तो वहाँ चार्जिंग में लगा दी, रिश्तेदार के घर गए दूसरे शहर तो वहाँ भी आप चार्जिंग में लगाकर इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। नीचे जो बैटरी पैक है उसकी जगह पूरी तरह कवर्ड कर दी गई है और ये बैटरी पैक बिल्कुल वेल कवर्ड कर रखा गया है, आप इसे देख भी नहीं सकते और ये I P sixty seven certified भी है। ओवरऑल बूट स्पेस काफ़ी बेहतर है इसका एक फैमिली के ज़रूरतों के लिए। इंजन बे, मोटर बे क्या नाम दिया जाए इसे, फिलहाल मोटर बे कह देते हैं, क्योंकि यहाँ पर मौजूद है एक इलेक्ट्रिक मोटर। टाटा ziptron की बैजिंग दे रखी गई है, वेल कवर्ड कर रखा गया है इस बे को। यहाँ पर एक बैटरी एक्स्ट्रा मौजूद है जो बाकी चीज़ों के लिए ज़रूरी होती है। इसके अलावा कुछ ऐसा नहीं है जिसे आपके साथ शेयर करूं। हाँ, शेयर करने के लिए है मोटर पावर, लगभग 74 पी एस की पावर देती है मोटर 170 एन एम टॉर्क के साथ। ये हिस्सा भी वेल कवर कर रखा गया है और ये भी वेल कवर्ड है, जिसकी वजह से लोगों का हाथ लगने का खतरा नहीं है इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स पर। मोटर और बैटरी को ठंडा रखने के लिए जो इंतजाम किया गया है वह है कूलेंट के थ्रू। यहाँ पर भी एक रिजर्वर रखा गया है, एक इस साइड भी मौजूद है, यानी दोनों को कूलेंट से फिल रखा जाता है ताकि बैटरीज गर्म ना होने पाए। बाकी मुझे इंजन बे या मोटर बे देख के कह सकता हूँ कि यह ठीक है। काश यहाँ पर फ्रंक जैसी सुविधा भी उपलब्ध होती, यानी थोड़ा सामान रखने की जगह भी दी जाती, जैसा कि आजकल कई मॉडर्न इलेक्ट्रिक कारों में दी जाती है। लेकिन यह कार टेक्निकली तो आईसी इंजन के हिसाब से डिजाइन हुई थी, इस वजह से शायद यहाँ पर वैसा स्पेस नहीं मिल पाता है। बात करते हैं कैसा परफॉर्म करती है ड्राइविंग सेक्शन में।
मैं जानबूझ के मोबाइल में देख रहा हूँ क्योंकि एक्चुअल में टिगोर अब कनेक्टेड हो गई है और सारी इन्फॉर्मेशन यहीं पे मिल जाती है कि मेरी गाड़ी अभी भी 73 परसेंट बची हुई है, मैं 171 किलोमीटर और चल सकता हूँ। और अभी तक मैं जो ये 29 परसेंट है ना, इसमें मैंने ऑलमोस्ट 60 किलोमीटर ड्राइव की है और उसके अलावा आधा घंटा खड़े होकर गाड़ी को भीतर से समझा है, यानी तब भी गाड़ी स्टार्ट थी। तो आप समझ गए कितनी रेंज दे देती है। हालांकि आपको यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, जैसे डोर खुला हुआ है तो वह भी बता रहा है, या मोबाइल पर ही आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं। अगर आपको फ़ैन चालू करना है यहाँ से चालू कर सकते हैं, कुछ कमांड देना चाहते हैं कमांड भी दे सकते हैं, लेकिन हाँ वॉइस कमांड वाले फीचर्स इसमें एक्टिव नहीं है। यानी कनेक्टेड कार बस अभी-अभी हुई है, तो जो चीज़ें मिल रही हैं उसके लिए अप्रिशिएट करते हैं। लगभग 30 तरह के कनेक्टेड कार वाले फीचर्स इसमें आते हैं। हाँ, आजकल कुछ और मॉडर्न कारों में काफ़ी ज़्यादा आने लगे हैं, लेकिन जो मिल रहा है मैं उससे खुश हूँ, क्योंकि कम से कम कोई सेडान तो है जो कनेक्टेड कार के साथ शुरुआत कर रही है। इंटीरियर अच्छी क्वालिटी का है, रबराइज्ड स्टीयरिंग मिलता है, यहाँ पर आपको लेदर रैप्ड नहीं मिलता है। इस साइड आपको ऑडियो कंट्रोल्स के ऑप्शन, वॉइस कमांड के फीचर्स मिल जाते हैं। इस तरफ आपको केवल हॉर्न मिलता है। पॉप, पॉप। सामने इंस्ट्रूमेंट पैनल जो है वह डिजिटल हो गया है। हाँ, सब चीज़ डिजिटल है, भले एमआईडी छोटी है लेकिन इस ढंग से डिजाइन की गई है कि सब कुछ डिजिटल ही रह गया है। यहाँ पर आपको कई सारी इंफॉर्मेशंस मिल जाती हैं। और हाँ, ये जो प्लास्टिक क्वालिटी है यह अभी भी देखो फैंसी है, ये देखिए हिल रहा है। ऐसी चीज़ें थोड़ी अभी भी है। टाटा ने बहुत चीज़ों में इम्प्रूवमेंट किया है, लेकिन अभी भी बिल्ड क्वालिटी को लेकर मुझे शिकायतें हैं, ख़ासतौर से प्लास्टिक की फिट एंड फिनिश को लेकर मुझे शिकायतें हैं। ओवरऑल मैं कह सकता हूँ प्लास्टिक क्वालिटी अच्छी है सेगमेंट वाइज। ये भी कलर मुझे अच्छा लगा, वाइट कलर में आने के बाद थोड़ा एरी रूमी फील करा रहा है यह कार। यहाँ पर आपको ड्राइव सिलेक्शन मोड मिल जाते हैं, जिनमें रिवर्स, न्यूट्रल, ड्राइव और स्पोर्ट के ऑप्शन यहीं पर आपको दे रखे गए हैं। और यहाँ पर दो कप होल्डर्स मिलते हैं, पीछे के लिए भी एक 12 वोल्ट का सॉकेट मिलता है, एक आगे के लिए भी 12 वोल्ट का सॉकेट दे रखा गया है और आपको यहाँ पर यूएसबी पोर्ट मिल जाता है। हाँ, यहाँ पर आपको Automatic Climate Control मिल जाता है। नया टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम, नया बोल रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा, क्यों? क्योंकि अब यह कनेक्टेड कार वाले फीचर्स के साथ आता है। यह यूज करने में अच्छा है, माइनर सा लैगी है और इसकी क्वालिटी भी अच्छी है, म्यूजिक का एक्सपीरियंस अच्छा है। Harman ने अधिकतर हमें अच्छे साउंड सिस्टम दिए हैं और यह भी अच्छा है, बहुत अच्छा तो नहीं लेकिन अच्छा है। यहाँ पर आपको कूल्ड ग्लो बॉक्स मिल जाता है, जिसमें आजकल के दौर का सैनिटाइजर हमने रखा हुआ है। इसके बगैर गुजारा करना थोड़ा मुश्किल हो गया है।
ओवरऑल मैं कह सकता हूँ केबिन अच्छा है। यहाँ पर आपको अच्छी क्वालिटी की कुशनिंग मिलती है, नई स्टिचिंग का डिज़ाइन जो है ये भी काफ़ी अच्छा लगता है। डे नाइट का ऑप्शन है, ऑटो डिमिंग अवेलेबल नहीं है। रूफ आपको लाइट कलर में होने की वजह से एरी फील कराएगी कार। और मैं सब कुछ देख के ये कह सकता हूँ कि यह केबिन रियली काफ़ी अच्छा है। एक चीज़ और बस शेयर कर देता हूँ इस स्टीयरिंग व्हील से रिलेटेड, यहाँ पर टिल्ट की सुविधा है और टेलीस्कोपिक नहीं है, जो थोड़ा मैं मिस कर रहा हूँ। एक चीज़ और है वो ये कि यहाँ पर पुश स्टार्ट बटन आ चुका है। रियर सीट की बात की जाए तो मैं जिस चीज़ से खुश हूँ वो यहाँ अच्छा खासा आपको नी रूम मिलता है और लेग रूम भी बड़ा अच्छा है, यानी आप पैर फैला के बैठ सकते हैं। और जो मेरी हाइट है फाइव फुट टेन इंच, उसके हिसाब से अंडर थाई सपोर्ट ज़रूर कम है थोड़ा सा, लेकिन सीट बड़ी कुशनी है, यानी हाँ हाँ उछलने में मज़ा आता है। हेडरेस्ट फिक्स्ड है, यह हाइट एडजस्टेड नहीं आते हैं, लेकिन मेरी हाइट के हिसाब से ठीक है, मुझे कोई दिक्कत नहीं हो रही है। हेडरूम भी अच्छा है, आपको अब आर्मरेस्ट जैसी सुविधा भी मिल जाती है और इसी में दो छोटे कप होल्डर्स दे रखे गए हैं। छोटे, मैंने खासतौर से इस शब्द का इस्तेमाल किया है। रियर एसी वेंट ज़रूर नहीं मिलते हैं और थोड़ा उसकी कमी खलती है क्योंकि इस कार का एसी नॉर्मल के मुकाबले थोड़ा सा पीछे है, बस थोड़ा सा ही पीछे है, बहुत ज़्यादा नहीं। मैं केबिन को अच्छे मार्क्स दे सकता हूँ। बैठने के लिए अच्छा है, अगर आपकी हाइट फाइव फुट एट इंच से नीचे है तो आपके लिए सीटें कोई बड़ी दिक्कत नहीं होगी। और तीन लोगों के बैठने की बात आती है तो दो लोगों के बैठने के लिए बढ़िया, टू एंड हाफ के लिए गुड, मुझे कोई शिकायत नहीं। तीन के लिए थोड़ी क्रैम्प है, थोड़ी सी क्रैम्प है, बस इतनी। और तीन अगर हैवी मोटे लोग बैठना चाहें, नहीं भाई साहब आपस में झगड़ा हो जाएगा, पक्का वादा। लेकिन आजकल लोग प्यार से रहना पसंद करते हैं तो झगड़े की बात नहीं करते हैं। यहाँ पर थोड़ी टनल मौजूद है जिसकी वजह से बीच वाले पैसेंजर को दिक्कत होगी और ये सीट का डिज़ाइन ऐसा है कि ये स्कूप होने की वजह से उसका अंडर थाई सपोर्ट और कम होगा। इसीलिए बोल रहा हूँ कि किड्स के लिए ये रियली ठीक ठीक प्लेस है। अब चलते हैं ड्राइव पर, समझते हैं यह कार चलाने में कैसी है। इलेक्ट्रिक कार चलाने का मज़ा अपना ही है। अच्छी चीज़ क्या है, बैटरी पावर्ड होती है और सारी एनर्जी मोटर के थ्रू आती है। और मोटर की खासियत होती है कि वह फर्र से स्टार्ट हो जाती है और फुल टॉर्क के साथ स्टार्ट होती है। बस यही वजह है कि मैं इलेक्ट्रिक कार को बहुत पसंद करता हूँ कि आपको पावर इतनी मिलती है कि पेट्रोल डीजल इसके आगे फीके पड़ जाते हैं। और दूसरी सबसे बड़ी वजह, भाई साहब, कोई नॉइज़ नहीं होता है, कोई पॉल्यूशन नहीं होता है। हम अगली जनरेशन के लिए यानी अपने बच्चों के लिए बेहतर एनवायरनमेंट छोड़ के जा रहे हैं। यह एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है जिसे आप इग्नोर नहीं कर सकते। लेकिन क्या tigor EV एक प्रैक्टिकल ईवी कार है? प्रैक्टिकल ईवी कार के क्या प्लस पॉइंट होते हैं, इस पर तो हम बड़ी-बड़ी बहस कर सकते हैं। कोई कहता है भाई साहब 2000 किलोमीटर से कम रेंज नहीं होनी चाहिए, कोई कहता है 1000 किलोमीटर से कम नहीं होनी चाहिए, और वो वही लोग 500 रुपये का पेट्रोल भराते हैं और केवल 60 किलोमीटर चलते हैं, लेकिन रेंज चाहिए होती है उनको 1000 किलोमीटर की। यानी हम लोग ज़रूरत से ज़्यादा डिमांड कर रहे हैं इलेक्ट्रिक कारों से। तो प्रैक्टिकल कंडीशन में क्या ये सचमुच में परफेक्ट है? मेरा क्या ऑब्जर्वेशन है, मैं वो बात करता हूँ। मैं इसको अभी सुबह से चला रहा हूँ, अर्ली मॉर्निंग से, और जो मैंने अब तक ऑब्जर्व किया वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। पिकअप अव्वल दर्जे का, कोई दिक्कत नहीं। कंफर्ट अच्छा है, उसको लेके कोई शिकायत नहीं। नॉइज़ होती ही नहीं है तो क्या शिकायत करूँगा। विजिबिलिटी हमेशा की तरह अच्छी, कोई बड़ा इशू नहीं। थोड़ा सा ये मिरर से बाहर का हिस्सा छिपता है, लेकिन वो थोड़ा सा ही है, बहुत बड़ा इशू उसको लेकर भी मुझे नहीं है। हैंडलिंग, यहाँ पर थोड़ा बॉडी रोल है। क्यों बॉडी रोल है मुझे समझ में नहीं आया। मैं टिगोर पहले भी काफ़ी चला चुका हूँ और मुझे वो बॉडी रोल वैसा का नहीं फील हुआ जैसा इस समय फील हो रहा है। बताऊंगा उसके रीजन क्या है। राइड क्वालिटी हमेशा की तरह अच्छी है, कोई दिक्कत नहीं। बहुत ज़्यादा शार्प ब्रोकन रोड्स पर पता चलता है, बाकी हल्के फुल्के गड्ढे प्यार से निकालते चले जाओ, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। स्टीयरिंग फीडबैक, आय हाय, मैंने दुखती रग पर हाथ रख दिया इस कार की। मुझे स्टीयरिंग फीडबैक से बहुत ज़्यादा शिकायत है, कंप्लीटली आर्टिफिशियल है। जब हमें मोड़ना होता है तभी टाइट हो जाती है, आइदर लाइट बनी रहती है, यानी सीधे चलते समय लाइट रहती है और जैसे ही मोड़ते हैं ये काफ़ी टाइट हो जाती है। इसका रीज़न जो मुझे समझ में आ रहा है, सही ट्यूनिंग नहीं होना, और दूसरा रीज़न जो है वो है इसके लो रेसिस्टेंस टायर, यानी ऐसे टायर जो सड़क पर कम फ्रिक्शन देते हैं ताकि कार को ज़्यादा रेंज मिल जाए। लेकिन इन टायरों का एक नुकसान था, वो नुकसान क्या है, ये रोड नॉइज़ कुछ ज़्यादा ही देते हैं। अगर रास्ते अच्छे हैं, जैसे कि मेरे शहर में काफ़ी रास्ते बहुत अच्छे हैं, वहाँ पर आपको बिल्कुल पता नहीं चलता है। वहाँ लो रेसिस्टेंस टायर का फ़ायदा निकल के आता है कि यह लंबी रेंज भी देते हैं और चलाने का मज़ा भी मिलता है।
हाँ, इलेक्ट्रिक कार में कोई गियर बॉक्स नहीं होता, लेकिन सेलेक्टर होता है जिससे कि आप रिवर्स चला सकें, फॉरवर्ड चला सकें या स्पोर्ट मोड में चला सकें। तो जब मैंने इसको यूज किया तो दो तीन चीज़ें छोटी-छोटी नोटिस की हैं कि अगर आप ड्राइव के बाद सीधे मतलब बैक कर रहे हो, न्यूट्रल लगा लिया आपने, यू टर्न ले रहे हो, न्यूट्रल लगा लिया और सीधा ड्राइव मोड पे डाला, फिर रिवर्स पे डाला, ये थोड़ा टाइम लेती है। जबकि नॉर्मली आईसी इंजन वाली ट्रांसमिशन सेटअप बिल्कुल टाइम नहीं लेते, वह बिल्कुल सही जगह पर अच्छा परफॉर्म करते हैं। लेकिन यह कार यहाँ पर थोड़ा लैग लेती है, थोड़ा टाइम लेती है मोटर को जीरो होने में, फिर वापस रिवर्स जाने में। ये थोड़ा एक माइनस पॉइंट ज़रूर मैंने नोटिस किया है। बाकी मुझे कोई ऐसी बड़ी चीज़ नोटिस करने को नहीं मिली है इस कार में जिसका मैं कंप्लेन करूं। रेंज प्रैक्टिकल कितनी है? देखिए, 306 किलोमीटर की सर्टिफाइड रेंज है, 6 4 मैं थोड़ा स्लिप कर रहा हूँ। तो 300 किलोमीटर की सर्टिफाइड रेंज होने का मतलब यह नहीं है कि गाड़ी 300 किलोमीटर चल जाएगी। यह कार प्रैक्टिकल कंडीशन में आपको 180 से लेकर 210 किलोमीटर तक की रेंज दे सकती है। सेफ गेम 180 किलोमीटर का है कि आपको 180 किलोमीटर चल जाएगी, परेशान नहीं करेगी अगर आपकी ड्राइविंग अच्छी है। मेरी जैसी ड्राइविंग है तो हो सकता है आप 210 तक भी पहुंच जाएं। चार्ज कितनी देर में होती है अगर ये सवाल है तो भाई दो तरह के मेन चार्जिंग सिस्टम है जिन्हें आप यूज करते हैं। एक घर में नॉर्मली 15 एम्पियर के सॉकेट वाला, जिसमें करीबन 8 से लेकर दस, नौ, साढ़े नौ घंटे में चार्ज हो जाती है प्रैक्टिकल कंडीशन में। और Fast-charging की बात की जाए तो यह सुपर फास्ट चार्जर को सपोर्ट नहीं करती है, थोड़ा हल्के चार्जर को सपोर्ट करती है 25 किलो वाट वाले। और उन पर अगर आप इसे यूज करते हैं तो यह लगभग 50 मिनट में 80% चार्ज हो जाती है। लगे हाथ आपसे बात कर लेता हूँ सेफ्टी के बारे में। कार को ग्लोबल NCAP क्रैश टेस्ट में 4 स्टार रेटिंग मिली है। आपको मिलते हैं 2 एयरबैग, ABS, EBD जैसे फीचर्स भी मिलते हैं जो इस कार को रियली अच्छी कार बनाते हैं। थोड़ी ब्रेकिंग और इम्प्रूव करने की गुंजाइश थी। हालांकि इसमें ब्रेक लगाते समय रीजनरेशन का होता है, यानी ब्रेक लगाते समय कार वापस चार्ज होने लगती है उस एनर्जी से जो वेस्ट जारी होती है ब्रेक लगाते समय, उससे चार्ज होती है। लेकिन यह बहुत हल्की है। मैंने जितनी भी इलेक्ट्रिक कारें चलाई हैं डिफरेंट तरह की, मैंने दर्जन भर के आसपास चला रखी हैं, और हर कार में रीजनरेशन बहुत अच्छा होता है, यानी एक्सीलेटर से पैर लगाते ही गाड़ी लगभग रुकने लग जाती है, ऐसा लगता है ब्रेक लग चुका है। लेकिन इस कार में ऐसा नहीं है, इसमें बिल्कुल आईसी इंजन की तरह बिहेव करती है कि आपने एक्सीलेटर से ब्रेक पैर हटाया और यह नॉर्मली चलती चली जाएगी। हल्का सा ज़रूर ब्रेक जैसा फील आएगा, लेकिन उससे ज़्यादा आपको फील नहीं आएगा। यानी रीजनरेशन में यह तेज़ी से ब्रेक नहीं लगाती है। अब बाकी बातें करते हैं कंक्लूजन में। कंक्लूजन में क्या बात की जाए, खरीदनी चाहिए या नहीं? देखिए, प्रैक्टिकल कंडीशन में इंडियंस को जिसकी ज़रूरत है वह कार ये बिल्कुल है। देखिए, कीमत ज़रूर पाँच लाख रुपए के आसपास ज़्यादा है नॉर्मल टिगोर से, लेकिन उस पाँच लाख रुपए में लोगों का कहना है कि वह इतना पेट्रोल खरीद लेंगे कि कई साल काम आएगा। बिल्कुल चला सकते हो आप, सही कह रहे हो, लेकिन एक गलती कर रहे हो, वो ये कि जितना आप पॉल्यूशन फैला के जाओगे इन पाँच लाख रुपए के पेट्रोल और डीजल से, वह पॉल्यूशन की भरपाई आप ही के बच्चों को करनी पड़ेगी, यानी हमारी नेक्स्ट जनरेशन को उसका नुकसान उठाना पड़ेगा। तो क्या अभी नहीं खरीदना चाहिए इलेक्ट्रिक कारें? देखिए, आप डरने की कोई बात नहीं है। 200 किलोमीटर की रेंज प्रैक्टिकल रेंज है। ऑफिस जाना, शॉप पे जाना, बिजनेस संभालना, इन सब काम के लिए 200 किलोमीटर काफ़ी होते हैं। जिनको हाईवे जाना पड़ता है, आजकल हाईवे पर भी बहुत से चार्जिंग स्टेशंस हो चुके हैं हज़ारों की तादाद में। ऐसे हालात में अब डरने की ज़रूरत शायद नहीं लगती है मुझे। यानी घर से चार्ज करके निकलिए, अगर हाईवे पे कहीं ज़रूरत पड़ जाए तो एक बार चार्ज कर सकते हैं। यानी डर और एंजाइटी वाली प्रॉब्लम काफ़ी कम हो चुकी है इंडिया में। उम्मीद है अब आप मेरा इशारा समझ गए होंगे। ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी बताइएगा नीचे कमेंट सेक्शन में। वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। लोगों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करना। जो लोग ये कमेंट पढ़ रहे हैं मेरे अंदाज उनको शेयर का बटन नीचे दिख रहा होगा। आप अगर मुझे फेसबुक पे देख रहे हैं तो मेरे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो करना ना भूलिए। यूट्यूब पे देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल में दी हुई नोटिफिकेशन दबाइए, उसके ऑल नोटिफिकेशन ऑप्शन को ऑन कीजिए। मुलाकात होगी ऐसे ही किसी शानदार कार के साथ, क्या पता वह भी इलेक्ट्रिक हो या हाई परफॉर्मेंस कार हो। देखते रहिए Ask CarGuru.